12V की बैटरी है, देखो, यहाँ पे equivalent resistance कितना है, 5 और 20 का कितना हो जाएगा, 5 into 20 upon 5 plus 20, करने पे आ जाएगा अपना 100 by 25, यानि कि 4 आ जाएगा, यानि कि इन दोनों को मिला के, एक resistor बनेगा 4 ohm का, साथ में एक ये भी resistor लगा है, ये भी 4 ohm का है, दोनों 4 ohm के हैं, 4 plus 4, 8 ohm, तो ये जो पूरी branch है, इस पूरी branch का resistance है, 8 ohm, ऐसे ही, ये जो नीचे वाली branch है, इसका भी total resistance है, 8 ohm, तो उपर भी 8 ohm, नीचे भी 8 ohm, ठीक है, अब होगा क्या, ये जो 12 volt है, ये 12 volt इसके across भी रहेगा, और इसके across भी रहेगा, इधर 0 volt मान लेता हूं, और इधर 12 volt मान लेता हूं, यहाँ पे भी 12 volt, और इधर भी 12 volt ही रहेगा, ठीक है, अब ये दोनों मिलके कितना voltage लेंगे, ये दोनों का मिलाके जो resistance बनता है, वो बनता है 4 ohm, इन दोनों का मिलाके कितना resistance बनता है, 4 ohm, ये भी कितना है 4 ohm, तो इस पूरी ब्रांच ने कितना वोल्टेज लेना है इस पूरी ब्रांच ने 12 वोल्टेज लेना है क्योंकि यहाँ पे 0 वोल्ट है यहाँ पे 12 वोल्ट है तो इस पूरी ब्रांच ने लेना है 12 वोल्ट तो ये भी दोनों में लाके 4 वोम है और ये भी 4.0 है तो जो 12 वोल्ट है दोनों में आधा आधा डिस्ट्रिब्यूट हो जाएगा तो यानि कि ये लेगा 6 वोल्ट और ये भी लेगा 6 वोल्ट वेशन खतम तो ये कितना वोल्टेज ले गंज्यूम करेगा पुटेंशल डिफरेंस इसके अक्रोस कितना रहेगा 6 वोल्ट वोल्ट है हो गया क्वेशन बिना कुछ सॉल्ट करेगा बस ये दिखना था